जय हिंद दोस्तों, तो क्या हाल है। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप सबने हमारी पिछली वीडियो देखी होगी जो कि फिजिक्स का था, फिजिक्स का वो भी हमारा मॉडल सेट का नंबर वन था वीडियो, जिसमें कि हमने सत्तर क्वेश्चंस को ऐसे डील किया था, पूरे एक घंटे की वीडियो हमने समझाई थी। और आप लोग के लिए आज हम लोग Chemistry का वीडियो लेकर के आ रहे हैं जो कि तीन फरवरी दो हज़ार बाईस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने सिलेक्टेड किया है इस वीडियो में। जैसा कि आप सभी को पता है अभी जो आपका एग्जाम का डेट है वो काफ़ी नज़दीक आ चुका है, मुश्किल से आपका टू पॉइंट फाइव ईयर ही, सॉरी मतलब कि टू पॉइंट फाइव मंथ्स ही आपके पास बचा हुआ है। ईयर मैंने गलती से बोल दिया, सिर्फ और सिर्फ आपके पास अढ़ाई महीने ही बचे हुए हैं आपके एग्जाम के लिए, अढ़ाई महीने से भी कम समय का आपका बचा हुआ है। और बिहार बोर्ड आप याद रखना, अगर कोरोना आता भी है तो लेकिन बिहार बोर्ड आपका एग्जाम लेकर ही मानेगा, वो एग्जाम आपको छोड़ने वाला नहीं है। बिहार बोर्ड आपका एग्जाम कंडक्ट करा ही लेगा, ट्वेल्थ वालों के लिए चाहे टेंथ वालों के लिए। तो इसके लिए आपको ऐसे प्रिपेयर रहना है। इसीलिए बच्चा लोग हमने जो वीडियो स्टार्ट किया है काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम ऐसे कराने जा रहे हैं। पिछले साल भी हमने वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कराए थे, जो कि आपने अगर देखे होंगे, किसने देखे हैं तो उन्हें पता होगा कि कितने को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और कितने ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव भी एग्जाम में ऐसे हमारे क्वेश्चन लड़ गए थे। तो इसी तरीके से हम लोग जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इंटर परीक्षा दो हज़ार बाईस के लिए जो Chemistry होगा, रसायन शास्त्र जो तीन फरवरी को होगा, उसके हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, चालीस से पैंतालीस मिनट की वीडियो होगी। अगर आप लोग पूरा अंत तक देखते हैं तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। और तैयारी में आज से ही जुट जाइए क्योंकि आपके पास समय काफ़ी कम है, बहुत जल्दी जल्दी आपको वीडियोस मिलेंगे ताकि आप लोग का प्रिपरेशन पूरी तरीके से हो सके। तो आप जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं जो हमारा मॉडल सेट है वो ए नंबर है, जो कि तीन फरवरी बिहार बोर्ड का जो Chemistry का एग्जाम होगा उसमें से हम लोग सारे क्वेश्चन को इंक्लूड कर लिए हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं।
CO4 में जो है निकेल की जो ऑक्सीकरण जो संख्या है वो कितनी होती है? देखो NiCO4 की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? NaCO4 जो है ना, इसमें आपको बताना जो निकेल जो है इसकी जो ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी। तो याद रखना ऑक्सीकरण की संख्या की बात हो रही है तो इसमें जीरो होती है। और एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाए दो हज़ार चौदह उन्नीस में लगातार आपके एग्जाम, यानी पांच साल के बाद देखिए लगातार कंटिन्यू एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन है एक एक क्वेश्चन याद कीजिए। आप लोग सत्तर में से आराम से पैंतीस क्वेश्चन का आप लोग एग्जाम में करेक्ट करके आइएगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न देखिए पूछा जाए यदि जो है डिस्पर्जन फेज द्रव है, यदि क्या है डिस्पर्जन जो फेज जो है क्या है द्रव है और डिस्पर्जन माध्यम जो है ठोस है, तब आपको बताओ कोलाइड जो है जाना जाता है। अब बताओ कोलाइड कैसे क्यों के, आ, किसे आ, कैसे जाना जाएगा? तो याद रखना कोलाइड जो जाना जो ए जेल के नाम से जाना जाएगा। ऑप्शन इसका क्या होगा? बी होगा राइट आंसर। अच्छी तरह से याद रखना, लगातार कंटिन्यू आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। अच्छी तरह से याद रखना जो आपका कोलाइड हुआ वो जाने जाएंगे जेल ए के नाम से। ऑप्शन बी इसका क्या होगा? सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न की बात करें question number three. Question number three पूछा जाए निम्नलिखित में जो है किसके लिए जो है हिमांक का जो अवनमन जो है अधिकतम होगा। अब बताओ यहां पर बात हो रही है आ, किसके लिए किसके लिए जो हिमांक जो है इसका जो अवनमन जो है वो अधिकतम होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इसका सही उत्तर क्या होगा। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। देखो आ, किसके लिए हिमांक का नवरम, अवनमन अधिकतम होगा, लगातार मतलब समझ लो ये कंटिन्यू आपके एग्जाम में प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या होगा। चलिए आंसर लगा इस क्वेश्चन का। देखो जितने भी स्टूडेंट हैं सबसे पहले आप लोग ध्यानपूर्वक देख लीजिए। आज का सेशन में जो भी आपको हम क्लास में प्रश्न आपको बता रहा हूं, एक एक क्वेश्चन अच्छी तरह से याद कर लीजिए। और 3 फरवरी का जो आपका chemistry का एग्जाम होने वाला है और उसमें जाकर आप लोग जो है कमाल करके आइएगा, ठीक है ना, एकदम कमाल करके आइएगा। तो सभी स्टूडेंट ध्यानपूर्वक जरूर देखना है, ठीक है ना। चलिए इसका सही उत्तर क्या होगा बताओ, जल्दी जल्दी आंसर दो, सभी बच्चे आंसर दो। आज का प्रश्न सभी एक एक ऐसे चुनिंदे प्रश्न लाए जो आपके एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलने वाले हैं, ठीक है। बताओ इसका सही उत्तर क्या होगा। देखो बहुत सारे स्टूडेंट अभी भी आंसर नहीं दे रहे। चलो इसका क्या होता है, देखो बात अगर समझ में आ गया होगा तो आप लोग तुरंत बोल दोगे सर जी हाँ इसका आंसर ये होगा, है ना। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। देखो प्रश्न को अगर आप लोग ध्यान से अगर समझे होंगे तो आपको तुरंत आंसर मिल गया होगा। देखो यहाँ पर बात पूछा जा रहा है निम्नलिखित में किसके लिए हिमांक जो है इसका जो अवनमन जो अधिकतम, अधिकतम जो होता है ये जो होता है पोटासियम जो है सल्फेट, है ना, पोटासियम सल्फेट के लिए होता है ये अधिकतम, जो कि इसका सूत्र होता है के टू एस ओ फोर होता है, जो कि ऑप्शन का कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन ए दिख रहा है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए वाले छात्र बिल्कुल सही उत्तर चूज किए, बहुत बढ़िया, बिल्कुल गजब का, बिल्कुल करेक्ट आंसर चूज किए। चलिए क्वेश्चन में चार की अगर बात करें, यहाँ पर बात हो रही गर्म एन ए ओ एच के घोल से जो है सी एल टू जो है गैस जो होता है ना, C L, C L two जो है गैस जो है प्रतिक्रिया कर क्या बनाता है, आप बताओ ये जो प्रतिक्रिया करके जो है गैस जो है ये क्या बनाएगा, इसका आंसर दो, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद है ये जब प्रतिक्रिया करेगा तो ये आपको एक तो एन ए सी एल तो देगा ही और साथ ही आपका N A C L O three भी देगा। याद रखना ऑप्शन इसका क्या होगा, ए इसका बिल्कुल होगा। एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। एक एक क्वेश्चन जो जो बता रहा हूं आज के सेशन में, एक एक क्वेश्चन सभी स्टूडेंट याद करना है सभी को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आप आंसर दीजिए इसका सही उत्तर क्या होगा। यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है प्रथम क्रम की जो प्रतिक्रिया के लिए जो है वेग स्थिरांक की जो इकाई क्या होती है, लगातार एकदम डायरेक्टली आपके एग्जाम में प्रश्न मिलने वाले। अब आंसर दो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। आज का सेशन बहुत ही ज्यादा खास है तो सभी स्टूडेंट ध्यानपूर्वक जरूर देखिए। यहाँ पर बात हो रही है प्रथम क्रम की जो प्रतिक्रिया के लिए जो वेग का जो स्थिरांक की जो इकाई जो होती है वह क्या होती है, याद रखना वो आपका क्या होती है, वह समय होती है। ऑप्शन में इसका क्या होगा, ए इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्या होती है तो समय होती है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन जो हाइड्रोजन जो है बंधन नहीं बनाता है। सीधे एग्जाम में प्रश्न मिलेंगे, आप बताओ 2012 के भी एनुअल एग्जाम में प्रश्न पूछा गया 18, यानी 6 साल फिर लगातार कंटिन्यू। देखो हम आपको वैसे प्रश्न करवा रहा हूं जो आपके एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, वैसे प्रश्न करवा रहा हूं जो आपके लगातार कंटिन्यू एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। देखो बात अगर आपको क्वेश्चन समझ आ गया तो आप लोग तुरंत बता दोगे कि सर जी हाँ इसका आंसर ये होगा। देखो बात हो रही है हाइड्रोजन बंधन जो है नहीं बनाता है, अब बताना कौन नहीं बनाता है, यानी आपका HCl जो हाइड्रोजन बंध क्या होता है, नहीं बनाता है, और बाकी सब NH3 हो गया, H2 हो गया, HF, ये सभी बनाता है, लेकिन आपका HCl hydrogen बंध नहीं बनाता है। याद रखना एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो जितने भी क्वेश्चन है सभी बच्चे ध्यान से देखिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करें, पूछा जाए निम्नलिखित में से जो है कौन सा रसायन का जो उपयोग बेहोशी के लिए होता है, बेहोशी के लिए होता है। देखो बेहोशी के लिए अगर हम बात की होता है, क्या होता है, CHCl3 जो है इसका यूज किस लिए होता है, तो याद रखना बेहोशी। अगर पूछा जाए बेहोशी के लिए कौन सा रसायन यूज होता है तो CHCl3 का होता है, अच्छी तरह से याद रखना। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। क्वेश्चन नंबर एट आप आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अब इस क्वेश्चन का आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पर बात हो रही है मिथाइल एमीन को जो है बनाया जा सकता है। बताओ मिथाइल एमीन को जो है आ, किसकी प्रतिक्रिया के द्वारा बनाया जाता है, इसका आंसर दो, ठीक है ना। देखो ये जो होता है ना, ये हॉफमैन्स ब्रोमाइड प्रतिक्रिया के द्वारा जो है मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है, यानी ऑप्शन सी होगा। अच्छी तरह से याद रखना, जो भी छात्र सी चूज किया उनका बिल्कुल राइट आंसर है, गजब का आंसर। याद रखना मिथाइल एमीन को जो बनाया जाता है, याद रखना हॉफमैन्स ब्रोमाइड के द्वारा, और एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलेंगे, याद रखना। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, question number nine, question number nine की अगर हम बात करें, यहाँ पर पूछा जा रहा है क्रिस्टल में जो संभावित आकाशीय जालक के कितने प्रकार होते हैं। एकदम एग्जाम में कंटिन्यू प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अब इसका आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा, कितने प्रकार के होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर लगाओ, इसका सही जवाब क्या होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सभी का गजब का आंसर दे रहे हो, बहुत बढ़िया। जो भी शायद क्वेश्चन में नाइन का ऑप्शन इसका डी चूज करे, ये जो होता है चौदह प्रकार के होते हैं, यानी ऑप्शन इसका क्या होगा, डी होगा। याद रखना अच्छी तरह से, कितने प्रकार प्रकार के होते हैं आपका क्रिस्टल में संभावित आकाशीय जालक। आकाशीय जालक अगर यहाँ डायरेक्टली समझ लो, आकाशीय जो जालक होते हैं ना, आकाशीय जालक का चौदह प्रकार के होते हैं, याद रखना, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में दस आपकी स्क्रीन पे आ चुका। अब इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा। यहाँ पर दस में प्रश्न पूछा जा रहा है, कुहासा कोलाइड जो है, कोलाइडी जो है ना, विलयन का कौन सा उदाहरण है। चलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, जो भी शायद क्वेश्चन में दस का ऑप्शन इसका ये चूज किया उनका बिल्कुल सही उत्तर है। देखो याद रखना, परिक्षेपण माध्यम जो है गैस में जो है दर परिक्षेपण होगा, याद रखना ऑप्शन इसका ये बिल्कुल सही उत्तर होगा। यानी देखो कुहासा कोलाइडी विलयन जो होता है इसका कौन सा उदाहरण है, याद रखना परिक्षेपण माध्यम गैस में दर परिक्षेपण होता है, ऑप्शन इसका क्या होगा, ये इसका बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। लगातार आपके कंटिन्यू एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है H three P O, P O three जो है ये क्या है, एक जो है ये, ये एक जो है भास्विक अम्ल है या द्विभास्विक अम्ल है या त्रिभास्विक अम्ल है या इनमें से कोई नहीं। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, फटाफट आंसर लगाओ, फटाफट आंसर दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। बहुत बड़ी H three P O four की। अब देखो H three P O four जो है ये जो एक क्या है, ये क्या है, ये आपके एक द्विभास्मिक अम्ल है, यानी ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा। याद रखना ये जो है आपका द्विभास्मिक अम्ल है, अच्छी तरह से याद रखना, यानी डिसबेसिक एसिड होगा, याद रखना एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलेंगे, ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह आपकी स्क्रीन पे आ चुका, पूछा है कौन जो बहुल उपयोगी एंटीबायोटिक है। अब देखो एंटीबायोटिक की बात हो रही है, देखो अभी छात्र ऑप्शन का सी चूज किया उनका बिल्कुल सही उत्तर है, क्या हुआ, क्लोराम जो है फेनिकॉल हो जाएगा। याद रखना ऑप्शन इसका क्या होगा, डी वाले छात्र बिल्कुल सही और सटीक आंसर चूज किए, वेरी नाइस। ऑप्शन डी वाले छात्र बिल्कुल करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तेरह आ चुका है। अब इसका आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या होगा। लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं, यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि जब अधिक मात्रा में क्या हो, वैद्युत अपघटय को जो है कोलाइड में आ, निकालते हैं, है ना। अब देखो जब ज्यादा निकालेंगे, जब अधिक मात्रा में क्या करें, वैद्युत अपघटय को जो है कोलाइड में निकालते हैं, तब वो यह क्या होता है, तब यह क्या होगा, जम जाएगा या विलय हो जाएगा या अवक्षेप बन जाएगा या कोई परिवर्तन नहीं होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आंसर दो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। याद रखना जब अधिक मात्रा में क्या हो, जब अधिक मात्रा में क्या होता है, वैद्युत अपघटय। ध्यान से समझिए, एग्जाम में प्रश्न फटाफट पूछा जाएगा, क्या हो, वैद्युत अपघटय क्या हो, अब विद्युत जो वैद्युत जो अपघटय जो है इसको क्या करें, कोलाइड, याद है ना, कोलाइड में निकालते हैं, याद है ना, कोलाइड में क्या करते हैं, निकालते हैं, तब यह क्या होता है, तब जो यह होता है यह आपका जम जाएगा। याद रखना क्या हो जाएगा, तब यह आपका जम जाएगा। एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। याद रखना सभी बच्चे, जो जो प्रश्न आज के सेशन में करवा रहा हूं सभी एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कीजिए। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका, अब इसका आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या होगा। यहां पर प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन जो है पेंटाहालाइड जो है नहीं बनाता है क्योंकि, अब देखो बात हो रही है यहां पर नाइट्रोजन जो है पेंटाहालाइड जो है नहीं बनाता है, क्या क्या नहीं बनाता है ये पूछा जा रहा है, क्या जो ये नहीं बनाता है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, वेरी गुड। याद रखना ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह का, चौदह का सी दे रहे बिल्कुल। इसमें क्या होगा, डी का जो है आर्बिटल जो है नहीं होता है, यानी ऑप्शन सी ये नहीं बनाता है, बाकी सब बनाता है। देखो आकार छोटा बनाता है, इसका आयतन भी अधिक होता है ये भी बनाता है, और इसका जो है ई एन अधिक होता है ये भी बनाता है, लेकिन सी जो है बिल्कुल नहीं बनाता है। सी वाले स्टूडेंट बिल्कुल राइट आंसर दे रहे, बहुत बढ़िया, गजब का आंसर, ठीक है ना, गजब का आंसर दे रहे हो, बहुत बढ़िया। चलिए वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन बारह यहां पर पूछा जा रहा है, लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा रहा है। देखो के प्लस आयोन जो है किसका जो है आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा, सी होगा। एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट और सीधे प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, तो अच्छी तरह से याद रखना, एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। सभी बच्चे जल्दी से जल्दी एक एक क्वेश्चन याद करते चलिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, गजब, बिल्कुल सही उत्तर दे रहे। सोलह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका और यहां पर बात हो रही है सोडियम। देखो सोडियम जो है हाइड्रो बनाता है, अगर जो, जो सोडियम जो है हाइड्रोक्साइड क्या हो अधिक मात्रा में, कितने मात्रा में, तो देखो अधिक मात्रा में क्या करता है ये Zn से जो है प्रतिक्रिया कर, पूछा जरा क्या बनाता है, तो Zn से प्रतिक्रिया करके ये आपका ZnOH जो है होल टू एच टू बनाएगा, जो कि ये ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, हाँ ऑप्शन देखो यहाँ पर डी में मिल रहा है, यानी इसका डी क्या हुआ, बिल्कुल सही उत्तर हुआ, याद रखना। यानी डी वाले छात्र बिल्कुल सही उत्तर चूज करें, बहुत बढ़िया, याद रखना। जो सोडियम जो है हाइड्रोक्साइड जो है ये अधिक मात्रा में Zn से जो है अभिक्रिया कर क्या बनाता है, तो याद रखना Z N O H whole two H two बनाएगा। ऑप्शन इसका क्या हुआ, डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर सत्रह आपकी स्क्रीन पे आ चुका, आप इसका आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या हुआ। यहाँ पर प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है लैक्टिक, लैक्टिक अम्ल में जो है कायरल कार्बन की संख्या क्या होती है। देखो लैक्टिक अम्ल जो है इसमें जो कायरल कार्बन की संख्या कितनी होती है, एग्जाम में सीधे प्रश्न आपके मिलने वाले हैं। अब याद रखना यहाँ पर देखो सी होगा, क्या हो जाएगा सत्रह का सी होगा। यहाँ देखो लैक्टिक अम्ल में का, आ, कायरल कार्बन की संख्या एक होती है, कितनी होती है, एक होती है, याद रखना। ऑप्शन इसका सी होगा बिल्कुल सही उत्तर, अच्छी तरह से याद रखना सभी को, ठीक है ना। कितनी होती है, देखो जो लैक्टिक अम्ल में जो कायरल कार्बन की संख्या एक होती है, ऑप्शन सी होगा, याद रखना। ए नहीं होगा, सभी का ए ही आ रहा है, लेकिन इसका सी होगा। लैक्टिक अम्ल में कायरल कार्बन की संख्या कितनी होती है, तीव्रता से किसका होगा, इसका आंसर दो। जल शोषण जो तीव्रता से जो होता है ना, ये आपका C H three whole two H three and C O H का जो होता है ना, ये जल शोषण तीव्रता से होगा, जो कि यहाँ तो ऑप्शन दिख नहीं रहा, लेकिन सी वाले ऑप्शन दिख रहा है, यानी सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना, ठीक है ना, सी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। देखो यहाँ पर बात हो रही है बेंजोआइल जो है क्लोराइड को, यानी पी, पी डी स्लैश आपका क्या है B A V O S O four की जो है उपस्थिति में अवकरण करने से बनता है। अब बताओ अवकरण करने से क्या बनता है, तो अवकरण करने से जो आपका बनेगा ये आपका, ये तो बनेगा नहीं है ना, बेंजोइल क्लोराइड ये भी नहीं बनता है, बेंजल क्लोराइड ये भी नहीं बनेगा, बेंजोइक अम्ल ये भी नहीं, ऑप्शन डी लगा देना, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका डी होगा बिल्कुल सही उत्तर, उन्नीस का डी, ठीक है ना। उन्नीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस का डी होगा, याद रखना। चलो अगला प्रश्न की बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, यहाँ पर बात हो रही है वह पदार्थ जिसका जो है जीरो के पर जो है शून्य प्रतिरोध होता है। अब देखो जीरो के पर क्या होता है आपका शून्य प्रतिरोध होता है, शून्य क्या होता है, शून्य प्रतिरोध होता है। तो ये बताओ किसका होता है, जीरो के पर क्या हो रहा है, शून्य प्रतिरोध होता है, तो वह पदार्थ क्या है, तो वह पदार्थ आपका जो अति सुचालक होगा, याद रखना। ऑप्शन इसका क्या होगा, यानी सुपर कंडक्टर होगा, यानी बी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। यानी वह पदार्थ जिसका क्या हो जीरो के पर शून्य प्रतिरोध होता है वो आपका क्या होगा, अति सुचालक होगा। एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलेंगे, अच्छी तरह से याद रखना। वो क्या हो गया, वो आपका अति सुचालक है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन में इक्कीस, क्वेश्चन में इक्कीस पूछा जा रहा है अंतःकेंद्रित, अंतःकेंद्रित जो है परमाणु की जो है कोऑर्डिनेशन संख्या जो है कितनी होती है। अब देखो यहां पर आपको बताना है कोऑर्डिनेशन संख्या की बात हो रही है, बताओ इसकी कितनी होती है। एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। देखिए आप लोगों का तैयारी कितना हुआ है, है ना, कितने क्वेश्चन का आप लोग सही उत्तर दे पा रहे हो। आज के सेशन में आपको पता ही चलेगा कि आप लोगों का तैयारी का लेवल क्या है। ऑप्शन इसका क्या होगा, याद रखना सी होगा बिल्कुल राइट आंसर। इसमें क्या होती है आठ जो आपका कोऑर्डिनेशन संख्या होती है, याद रखना। ऑप्शन सी वाले साथ बिल्कुल राइट आंसर। एक एक क्वेश्चन सभी को याद कर लेना है, ठीक है ना। जितने भी स्टूडेंट क्लास में प्रेजेंट है एक एक क्वेश्चन याद कर लीजिए। एग्जाम में जाकर कमाल करना चाहते हो तो एक एक क्वेश्चन याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस की अगर बात करें, यहाँ पर प्रश्न है, आप इसका आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा।
ओके चलिए देखो यहाँ देखो सर्वाधिक जो है फेरोमैग्नेटिज्म जो पाया जाता है वो आपका Fe में पाया जाता है, तो ऑप्शन ए होगा। और हाँ Fe का जो होता है ना, आ, ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि इसका मास कितना होता है, तो इसका मास आपको याद रखना पचपन पॉइंट आठ फोर फाइव जो यू होता है, याद रखना, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 23, यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है निम्नलिखित में किस यौगिक का जो है वांट, देखो वांट हॉफ गुणक, किसकी बात हो रही है, देखो वांट हॉफ जो है फैक्टर जो है गुणक जो है इसका आपको ये दिया गया। अब बताओ ये किसके बराबर है, ये जो है ये आपको बताना है किसके बराबर होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, अब आंसर चूज कीजिए, इसका सही उत्तर क्या होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सभी बच्चे का बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है। ऑप्शन नंबर जो भी छात्र इसका ये चूज कर उनका बिल्कुल सही उत्तर होगा। ये आपका A L two S O four है ना, होल टू एस थ्री हो जाएगा। ऑप्शन इसका क्या होगा, ए होगा, याद रखना। एक एक क्वेश्चन सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी याद रखना, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 24 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब इसका आंसर दीजिए, इसका सही उत्तर क्या होगा। यहाँ पर बात हो रही है हाइड्रोजन जो है ऑक्सीजन ईंधन जो है सेल में हाइड्रोजन का दहन होता है जो, आप देखो हाइड्रोजन क्या बात हो रही है, हाइड्रोजन जो होता है ये ऑक्सीजन ईंधन में सेल है। अब बताओ हाइड्रोजन का जो दहन होता है जो क्या हो, जो की बात हो रही है यहाँ पर क्या होगा, तो इसका जो भी चाहते हो ऑप्शन बी लगा रहे, ये क्या होगा, दो इलेक्ट्रोडों के बीच विभवांतर उत्पन्न करता है। और एग्जाम में सीधे प्रश्न मिलेंगे, अच्छी तरह से याद रखना सभी स्टूडेंट। हाइड्रोजन ऑक्सीजन ईंधन से जो है सेल में हाइड्रोजन का दहन होता है जो कि दो इलेक्ट्रोडों के जो है बीच में विभवांतर उत्पन्न करता है, यानी ऑप्शन क्या होगा, बी इसका सही उत्तर होगा, अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है ना। बी वाले स्टूडेंट बिल्कुल करेक्ट आंसर चूज करें, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन पच्चीस पूछा जा रहा है, स्वतः अभिक्रिया के लिए जो आपका डेल्टा जी जो है समान स्थिरांक के व ई सेल क्रमांश जो होगा वो क्या होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया, तो ये जो पूछा जा रहा है ये क्या हो जाएगा, ये पूछा जा रहा है। तो जो भी चाहते हो ऑप्शन में इसका क्या चूज कर रहे हो, आ, ये minus V greater than one plus V ही होगा, याद रखना एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या होगा ऑप्शन इसका ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 आपकी स्क्रीन पे प्रश्न है, यहाँ पर बताओ, यहाँ पर K four F E C N six दिया गया। अब बताओ इसमें जो एफ ई जो है यहाँ पर बताना है इसका जो प्रसंकरण जो होगा वो क्या होगा। तो एफ ई की बात हो रही है ना, और एग्जाम में सीधे अच्छी तरह से याद करना, ये जो आपका एफ ई में जो प्रसंकरण जो होगा ये क्या कितना हो जाएगा, ये आपका D square P S three हो जाएगा, यानी ऑप्शन इसका सी होगा। अच्छी तरह से याद रखना क्या होगा, D square P S three होता है आपका K four F E C N six में एफ ई का प्रसंकरण। ऑप्शन क्या होगा, सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बढ़िया सभी बच्चे का अब अब देखो आंसर बिल्कुल लाजवाब आने लगा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत धांसू आंसर दे रहे हो, वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन में सत्ताईस आपकी स्क्रीन पे आ चुका, आंसर दीजिए इसका सही उत्तर क्या होगा। बात हो रही कोलाइडी, देखो कोलाइडी विलयन में जो है कोलाइडी कणों का आकार क्या होता है। देखो कोलाइडी एक तो विलयन है, साथ ही इसमें बात हो रही है कोलाइडी कणों का जो आकार जो होता है यानी जो साइज होता है वो क्या होता है, ये आपको बताना है, है ना। अब देखो कोलाइडी विलयन में जो कोलाइडी कणों का जो आकार जो होता है वो पूछा जा रहा है कितना होता है, तो ये आपका दस पे पावर माइनस सिक्स से जो आपका दस पे माइनस उन्नीस जो है एम तक होता है, याद रखना। ऑप्शन इसका क्या होगा, ये इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपकी स्क्रीन पे प्रश्न है। यहाँ पर बात हो रही है निम्नलिखित में जो है आ, किस धातु का जो है निष्कर्षण, देखो किस धातु का जो निष्कर्षण जो है मैक, देखो मैक जो है आर्थर विधि से किया जाता है। अब इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा? मैकर जो है आर्थर जो विधि से किया जाता है। देखो निम्नलिखित में किस धातु का निष्कर्षण की बात हो रही है, है ना, जिसमें आपको कहा जा रहा है मैक आर्थर विधि से किया जाता है, किसका किया जाता है? तो याद रखना ये जो मैक आर्थर विधि से जो निष्कर्षण जो किया जाता है ये आपका एजी का किया जाता है, यानी ऑप्शन इसका क्या होगा? ए होगा राइट आंसर, किसका? एजी का किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर 29 आपके स्क्रीन पर आ चुका है प्रश्न। अब इसका आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या होगा? यहाँ पर बात हो रही है देखो क्षय रोग को जो है ठीक करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा जो है एंटीबायोटिक का जो है प्रयोग होता है। लगातार आपके एग्जाम में कंटिन्यू प्रश्न पूछे जा रहे हैं, बहुत बार बच्चे जो है इस क्वेश्चन में गलत आंसर दिखाते हैं, लेकिन आपको गलत आंसर बिल्कुल भी नहीं देना। अब इसका आंसर तो इसका सही उत्तर क्या होगा? देखना ऑप्शन बी इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्या होगा? एस्ट्रोपटोमाइसिन का ऑप्शन इसका क्या होगा? बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर अगला आपके स्क्रीन पर लगातार प्रश्न ये पूछा जा रहा है। अब आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए प्रश्न को समझने का कोशिश कीजिए, पूछा क्या जा रहा है। प्रश्न में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन सी धातु जो है उसके अयस्क की अभिक्रिया, अयस्क की जो है अभिक्रिया सोडियम, सोडियम साइनाइड के जो है तनु विलयन से कराकर प्राप्त की जाती है। अब बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? देखा होगा सी होगा, याद रखना किसके साथ? एजी के साथ, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका, अब इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा? देखो क्लोरा जो है माइसेटिन का उपयोग कौन सी बीमारी में किया जाता है? अब इसका आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा? क्लोरामाइसेटिन जो है इसका यूज जो है कौन सी बीमारी में किया जाता है? फटाफट आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? चलो आंसर देने में कंजूसी नहीं करना, एक एक क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक जरूर देखिए फटाफट। तो इस क्वेश्चन का जो भी चाहते हो ऑप्शन इसका बी चूज करें, याद रखना कोलेरा इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। देखो यहाँ पर बात हो रही है क्लोरामाइसेटिन जो इसका यूज होता है कोलेरा में किया जाता है, ऑप्शन इसका क्या होगा? सॉरी इसका क्या होगा? 31 का इसका बी होगा, क्या हो जाएगा? इसका बी हो जाएगा, टाइफाइड में यूज होता है। किसमें यूज होता है? ये आपका टाइफाइड में यूज होता है, तो ऑप्शन इसका बी होगा, याद रखना, यानी टाइफाइड में यूज होता है आपका क्लोरामाइसेटिन का, याद रखना, ऑप्शन इसका क्या होगा? बी होगा, ठीक है ना। चलो यहाँ पर फिलहाल एबीसीडी का मात्रा उल्टा सीधा है, लेकिन कोई बात नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 32 पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन जो सबसे अधिक अम्लीय है? देखो सबसे अधिक जो अम्लीय जो है वो कौन होगा ये पूछा जा रहा है, बहुत ही लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपका जो एच टू ओ यानी जो जल आपका होता है ये सबसे अधिक आपका क्या होगा? अम्लीय होगा, है ना। एच टू ओ क्या सबसे अधिक अम्लीय होगा, याद रखना, एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी को याद रखना, ठीक है ना। क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर चूज करो, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 33 आपकी स्क्रीन पे आ चुका प्रश्न। यहाँ पर बात हो रही है निम्न कौन जो एक द्वितीयक संक्रमण श्रेणी का तत्व नहीं है। अब आंसर दो, देखो निम्न में आपको बताना द्वितीय जो है संक्रमण श्रेणी का जो है तत्व नहीं है, आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया। अब इसका आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा? उसके प्लेटिनम उनका बिल्कुल सही उत्तर है, याद रखना प्लेटिनम, इसका प्लेटिनम बिल्कुल राइट आंसर होगा, क्योंकि देखो द्वितीय जो है संक्रमण श्रेणी का जो तत्व नहीं है या प्लेटिनम नहीं है, बाकी सभी आपका है, ठीक है ना। मॉलिब्डेनम हो गया एंड चांदी हो गया, जिकोनियम हो गया, ये सभी जो है आपका द्वितीय संक्रमण श्रेणी का सदस्य है। लेकिन प्लेटिनम जो है याद रखना, प्लेटिनम ये आपका सदस्य नहीं होगा, अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, तैंतीस हो गया, चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है, करें उनका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद है उसको गैंग कहते हैं, याद रखना एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी अयस्क में जो उपस्थित जो है अशुद्ध को क्या कहते हैं, उसको गैंग कहते हैं, याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर पैंतीस पूछा जा रहा है, आ, सोडियम का जो सहसंयोजन संख्या जो है यानी NaCl में कितना होता है। अब देखो सोडियम की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, सोडियम जो है इसका सहसंयोजक संख्या जो है आपका NaCl में जो है आपको बताना है कितनी होगी, किसमें, सहसंयोजक संख्या की बात हो रही है। बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा, सहसंयोजन जो संख्या जो होगी आपका, आपको बताना है NaCl में, ठीक है ना, आ, किसका, तो सोडियम की बात हो रही है। अब आंसर लगाओ, इसका राइट आंसर क्या होगा, लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही उत्तर चूज करें, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। याद रखना इस क्वेश्चन का पैंतीस का ऑप्शन सी वाले वाले बिल्कुल सही चूज करें, यानी आपका इसमें जो होता है NaCl में आपका छह होता है, ऑप्शन का क्या होगा, सी होगा। याद रखना सोडियम का जो सहसंयोजन संख्या NaCl में जो होता है आपका छह होता है, ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न देखिए, क्वेश्चन में थर्टी सिक्स पूछा जा रहा है, पोटासियम जो है फेरोसाइनाइड में जो है लेगेंड्स है ना, लेगेंड्स जो है ना ये क्या होगा, इसका आंसर लेगेंड की बात हो रही है ना। अब बताओ इसमें लेगेंड जो होगा ना ये क्या होगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसमें जो लेगेंड जो हो जाएगा वो आपका होता है सी एन आपका डैश सिक्स होगा, यानी ऑप्शन का डी बिल्कुल सही उत्तर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सैंतीस में प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन जो है आपका पूछा जा रहा है अनुसंख्य गुणधर्म नहीं, अनुसंख्य जो गुणधर्म नहीं की बात हो रही है, देखो है नहीं, नहीं है। अब लगाओ आंसर, बहुत बढ़िया, जो भी छात्र सैंतीस का ऑप्शन का क्या चूज कर रहे हो, ऑप्शन का सी चूज करें, उनका बिल्कुल सही उत्तर है। क्या होगा, प्रकाशीय जो क्रियाशीलता होगा, याद रखना, यानी ऑप्शन सी इसका क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। यानी देखो अनुसंख्य जो गुणधर्म नहीं होगा आपका प्रकाशीय क्रियाशीलता नहीं होगा, याद रखना। देखो आज का सेशन में थोड़ा सा आपको लगेगा कि हार्ड हार्ड क्वेश्चन है, लेकिन क्या करोगे, यही प्रश्न जब आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको हल्के वाले प्रश्न पढ़ने से कोई बेनिफिट है बताओ, बिल्कुल भी नहीं है, है ना। तो जो भी क्वेश्चन आपको बता रहा हूं ध्यान से देखिए सभी स्टूडेंट। अब देखिए बात हो रही है आर टू एन एच के जो है आपको बताना एन के जो साथ कौन सा जो प्रसंकरण होगा। अब इसका आंसर लगाओ, आ, इसका क्या होगा, देखो are to जो है, देखो बात हो रही किसकी, बात are to N H में जो है आपको बताना एन के साथ, एन के साथ जो है कौन सा प्रसंकरण होगा, तो एन के साथ की बात हो रही है तो इसमें आपका एस पी थ्री होगा। क्या होगा, एस पी थ्री आपका प्रसंकरण होगा, ऑप्शन का ये बिल्कुल राइट आंसर है। चलो अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सेब को जो आपको पूछा जा रहा है आ, कोलो, कोलो बडल, क्या बात हो रही है, आ, कोलो जो है बडल में आपको बताना विलियन में बदला जा, कोलो बडल विलियन में जो बदला जा सकता है। अब इस क्वेश्चन का आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा, ये जो बदला जाएगा ये किसके द्वारा बदला जाएगा, ठीक है, हाँ पेप्टाइजेशन के द्वारा बदला जाएगा, याद रखना ऑप्शन बी होगा बिल्कुल राइट आंसर। पेप्टाइजेशन के द्वारा जो है ताजे अपसेप को जो है कोलोबडल विलयन में बदला जाता है, याद रखना पेप्टाइजेशन के द्वारा, ठीक है ना। चलिए वेरी गुड, क्या एड्स को जो है रोकने के लिए प्रयुक्त दवा है। अब बताओ एड्स जो है इसको रोकने के लिए जो प्रयुक्त दवा जो है कौन सी दवा है, लगातार कंटिन्यू आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो याद रखना A Z T, A Z T जो दवा है ये क्या करती है, ये एड्स को, याद रखना ए I D S, AIDS को जो है रोकने की दवा है, यानी ऑप्शन इसका क्या होगा, सी होगा, बिल्कुल राइट आंसर याद रखना। प्रश्न की बात करें क्वेश्चन इकतालीस है, यहाँ पर बात हो रही है N A C O four में जो है निकेल का ऑक्सीकरण जो अवस्था कितनी होगी, तो इसमें जो अवस्था होगी वो आपका जीरो होगी, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में यहाँ पर बयालीस देखिए आपकी स्क्रीन पे प्रश्न आ चुका है, आंसर लगाओ, इसका सही जवाब क्या होगा। यहाँ पर प्रश्न की अगर बात करें निम्नलिखित में कौन जो है सबसे कम क्षारीय, तो सबसे कम क्षारीय की बात हो रही है, तो इसमें बताओ कौन से फिगर आपका सही होगा। तो सबसे कम क्षारीय आपका होता है E T O, O two C और आपका एन एच टू जो है सबसे कम क्षारीय होता है, याद रखना ये एग्जाम में लगातार कंटिन्यू आपके प्रश्न पूछे जा रहे हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सभी को अच्छी तरह से इसको याद रखना कि आपका सबसे कम क्षारीय होता है E T O three, O two C और एन एच टू होता है, याद रखना। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में आपके तैंतालीस आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आंसर दो इसका सही जवाब क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आंसर दीजिए। पूछा जाए फॉर्मिक अम्ल, देखो फॉर्मिक अम्ल जो है जब क्या हो एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म किया जाता है तब जो है यह क्या देता है। अब देखो बात हो रही किसकी, फॉर्मिक अम्ल जब क्या हो, जब किससे रिएक्शन करे, जब ये आपका एच टू एस ओ फोर के साथ क्या किया जाए, इसको गर्म किया जाए, इसको क्या किया जाए, गर्म किया जाता है, तो तब यह क्या देगा, तब जो है ये पूछा जा रहा है क्या देगा बताओ, तब ये आपका सी ओ देगा। याद रखना ऑप्शन इसका क्या होगा, डी होगा, बिल्कुल सही उत्तर। और जो भी छात्र तैंतालीस का डी चूज किया उनका बिल्कुल गजब का आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चौवालीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाए, प्रतिक्रिया आपका H प्लस है प्लस ओ एच जो है और ये आपका दिया गया एच टू ओ रिएक्शन, तो आपको बता इसका रिएक्शन क्या होगा। तो इसका जो रिएक्शन होगा देखो आपका H प्लस है और प्लस ओ एच है, है ना, डैश है, इसका टू आपका क्या है एच टू ओ है। तो जो इसका जो रिएक्शन जो प्रतिक्रिया जो होगा ये कैसा प्रतिक्रिया होगा ये पूछा जा रहा है। ये आपका बहुत ही ज़्यादा फास्ट होगा यानी तेज प्रतिक्रिया होगा। ये कैसा प्रतिक्रिया होगा तो याद रखना फास्ट यानी तेज प्रतिक्रिया होगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पैंतालीस नंबर है, निम्न में कौन सी दवा जो है आ, बुखार को जो है कम करता है, बुखार को कम करता है कौन, तो याद रखना बुखार को जो कम करता है आ, वो आपका एंटीबायोटिक दवा होती है, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। याद है एंटीबायोटिक जो दवा है ये बुखार को क्या करती है, कम करती है, अच्छी तरह से याद रखना एंटीबायोटिक दवा, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन में छियालीस आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। यहाँ पर बात हो रही है आ, मिथाइल एमीन को जो है बनाया जा सकता है, बताओ मिथाइल एमीन जो है इसको बनाया जा सकता है, बताओ किसके द्वारा इसको बनाया जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब इस क्वेश्चन का आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा। मिथाइल एमीन की बात हो रही है ना, अब इसको जो बनाया जा सकता है ये किसके द्वारा बनाया जा सकता है बताओ, तो याद रखना हॉफमैन्स ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा इसको बनाया जाता है। याद रखना लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं कि आ, मिथाइल एमीन को बनाया जाता है किसके द्वारा, तो याद रखना हॉफमैन्स ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा, ठीक है ना। चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सैंतालीस में प्रश्न पूछा जा रहा है आ, एल्किल, देखो एल्किल जो है हाइलाइड को अल्कोहल में बदला जाता है। अब देखो एल्किल क्या है, हाइलाइड है, अब इसको अल्कोहल में जो है बदला जाता है। अब बताओ ये किस कौन से अभिक्रिया के द्वारा, चलो अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखो प्रश्न देखो भले ही आपको हार्ड लगता होगा या आपको थोड़ा सा ज़्यादा एकदम जटिल लगता हो, लेकिन प्रश्न को याद कर लो, ठीक है ना, चाहे कुछ भी हो लेकिन सभी को याद होना चाहिए। Chemistry ऐसा नहीं है इजी है, है ना। फिजिक्स भले ही आपको इजी लगे फिर, ठीक है ना, फिजिक्स में लगभग हिसाब रहता है, तो चलो इसमें तो ज़्यादातर याद करने वाला ही प्रश्न होता है लगभग, है ना। अब बताओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सैंतालीस का क्या होगा, बी होगा। याद रखना क्या होगा, विस्थापन अभिक्रिया द्वारा जो है एल्किल हैलाइड को अल्कोहल में बदला जाता है। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। किसके द्वारा, तो विस्थापन अभिक्रिया, याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। तो याद रखना क्रोपो सॉरी कोप्रोलैक्टम जो इसका पूछा जाए किसका मोनोमर है, ये जो किसका मोनोमर है, तो याद रखना ये नायलॉन सिक्स का मोनोमर होगा। ऑप्शन का क्या होगा, ए इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नायलॉन सिक्स का मोनोमर कौन है, तो याद रखना क्रोपो कॉप्रोलैक्टम होता है, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन चार्ज पूछा जा रहा है फेराडे का जो विद्युत विच्छेदन का जो द्वितीय नियम जो है संबंधित है। अब बताओ फेराडे का जो विद्युत विच्छेदन का जो है द्वितीय नियम जो है ये किससे संबंधित है। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, ये जो है किससे संबंधित होगा, याद है विद्युत जो है अपघटक जो है समतुल्य भार से संबंधित होगा। याद रखना ऑप्शन बी इसका क्या होगा, बिल्कुल होगा सही उत्तर। यानी फेराडे का जो विद्युत विच्छेदन का जो द्वितीय नियम है ये जो संबंधित किससे होगा, तो याद रखना विद्युत अपघटक के समतुल्य भार से संबंधित है। ओके चलिए पचास नंबर प्रश्न की अगर बात करें, यहाँ पर पूछा जाए निम्न कौन जो है एक प्रथम संस्करण जो है श्रेणी का तत्व नहीं है, इसका आंसर दो। प्रथम, देखो प्रथम संस्करण श्रेणी का सदस्य नहीं है, है कि नहीं बात हो रही है, नहीं है, तो याद रखना मैग्नीशियम यानी आपका Mg जो है ये आपका नहीं होगा। ऑप्शन इसका क्या होगा, सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना। यानी मैग्नीशियम जो होता है ना ये आपका प्रथम संक्रमण श्रेणी का तत्व नहीं है। अच्छे से जाना प्रथम के अंतर्गत आपका कौन कौन आएगा ये भी याद रखना, लोहा हो गया, क्रोमियम हो गया, निकेल, ये सभी आपका जो है प्रथम जो है संस्करण के जो है श्रेणी का तत्व है, लेकिन आपका मैग्नीशियम नहीं होगा, याद रखना। सी इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में इक्यावन आपकी स्क्रीन पे, आप इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या होगा। यहाँ पर बात देखो कि, किसकी ओर बात हो रही है, आरोपित विद्युत क्षेत्र में जो है कोलाइडिक कणों की जो है गति क्या कहलाती है। देखो आरोपित क्या है, विद्युत क्षेत्र है। अब इसमें जो कोलाइडिक कणों की जो गति जो है पूछा जाए क्या कहलाती है, बताओ। ये जो कहलाती है ये विद्युत कण संचलन कहलाती है, तो ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा राइट आंसर, याद रखना। यानी आरोपित विद्युत क्षेत्र में जो कोलाइडिक कणों की जो गति जो है ये क्या कहलाती है, तो विद्युत कण संचलन। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन है 52 आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर बात हो रही है ऑक्साइड अयस्कों से जो है आयरन का निष्कर्षण जो है किस विधि द्वारा किया जाता है। अब देखो ऑक्साइड क्या है, अयस्कों से जो है आयरन, आयरन का जो निष्कर्षण जो है किस विधि के द्वारा किया जाता है, लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इसका आंसर दो, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। बहुत बढ़िया, जो भी छात्र ऑप्शन का ये चूज के कार्बन मोनोऑक्साइड अपचयन, उनका बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना। देखो ऑक्साइड अयस्कों से जो है आयरन का निष्कर्षण जो है किस विधि से किया जाता है? तो याद रखना कार्बन जो है मोनोक्साइड अपचयन विधि से किया जाता है। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन नंबर तिरपन आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर बात हो रही है फेन जो है प्लवन विधि द्वारा जो है किस प्रकार के जो है अयस्क का जो है सांद्रण किया जाता है। सल्फाइड अयस्क का जो है ये सांद्रण किया जाता है। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा सही उत्तर, याद रखना किसका, सल्फाइड अयस्क का। देखो भले ही क्वेश्चन आपको लगता होगा थोड़ा सा टफ, क्योंकि आपके एग्जाम में ऐसा नहीं है कि एकदम ईजी क्वेश्चन जो भी हम आपको करवा रहे हैं ध्यान से आप लोग देखो, होता है ना, थोड़ा सा आपको मेहनत लगेगा, ध्यान से अगर आप लोग कीजिए आपको हम सत्तर में सत्तर ऑब्जेक्टिव मिलाएंगे एकदम एग्जाम में एक भी बाहर नहीं जाने वाला। लेकिन एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, थोड़ा सा आपको मन को शांति करके क्लास में स्थिर रहना पड़ेगा, सब तभी आपको जो है पॉसिबल है। चलिए चौवन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, अस्थि राख जो है मुख्यतः क्या होता है। देखो अस्थि राख जो है ये पूछा है मुख्यतः क्या होता है, लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो भी चाहता हो ऑप्शन का बी चूज करें। ये आपका क्या है, कैल्शियम जो है फास्फेट है, याद रखना ऑप्शन इसका क्या होगा बी का बिल्कुल सही उत्तर क्या है, ये कैल्शियम फास्फेट है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर पचपन, क्वेश्चन नंबर 55 पूछा जा रहा है, गोताखोरी में जो है श्वसन हेतु यंत्रों में किन गैसों का मिश्रण प्रयुक्त होता है। अब देखो गोताखोरी में जो श्वसन हेतु जो है यंत्रों में किन गैसों का जो मिश्रण प्रयुक्त होता है ये पूछा जा रहा है। तो कौन से गैस का मिश्रण प्रयुक्त होता है, लगातार सीधे एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें जो गैस होता है वह हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण होता है, याद रखना। सी इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा, याद रखना। यानी गोताखोरी जो गोताखोरी जो श्वसन हेतु जो होता है यंत्रों में आपका जो है हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण होता है, याद रखना। किसमें, गोताखोरी श्वसन हेतु यंत्रों में, ठीक है ना। चलिए बहुत सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बात है 56 पूछ रहे हैं फेरिक आयन के जो है अस्थायित्व अस्थायित्व का जो है कारण क्या है। अस्थायित्व जो है फेरिक आयन का क्या कारण है, लगातार कंटिन्यू आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया, अब इसका आंसर दो, इसका सही जवाब क्या हो। लगातार प्रश्न कंटिन्यू पूछा जा रहा है कि फेरिक आयन के जो है अस्थायित्व जो है इसका कारण क्या है। तो इसका जो अस्थायित्व जो है इसका जो रीजन जो है ना वो आपका आधा जो है भरा हुआ होता है, ठीक है ना, और, और क्या होता है, हाँ, और साथ ही डी जो है और ऑर्बिटल्स भी होता है, याद रखना। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी सही उत्तर है। चलिए संतावन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है सबसे अस्थायी आयन कौन है। सबसे अस्थायी आयन की बात हो रही है, बताओ कौन है। देखो ये सभी प्रश्न याद करने में थोड़ा सा आ, मुश्किल है मेरे ख्याल से, लेकिन क्या करो क्वेश्चन एकदम दिमाग में सेट कर लो। देखो आपका सबसे अस्थायी आयन, देखो इसका पीडीएफ भी हम कोशिश करते हैं वेबसाइट में अपडेट कर देते हैं, बहुत जल्द कल तक में हो जाएगा। ये आपका क्या होगा, F E C N six आपका थ्री माइनस होगा, ऑप्शन सी होगा बिल्कुल राइट आंसर। देखो ये सभी प्रश्न थोड़ा सा है मुश्किल, लेकिन एग्जाम में यही प्रश्न पूछा जाता है। सबसे अस्थायी आयन क्या होता है, F E C N six और थ्री माइनस होगा, याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 58 पूछा जा रहा है निम्नलिखित में किसका प्रयोग जो है साबुन के रूप में हो सकता है। देखो साबुन के रूप में किसका जो है यूज होता है, इसका आंसर दो।
इसका सही उत्तर क्या होगा? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। जो भी शायद 58 का ऑप्शन का ये चूज करें तो देखो साबुन के रूप में जो होता है आपका सी सत्रह का और एच पैंतीस and C double O N A का जो यूज होता है आपका साबुन के रूप में, जो कि ऑप्शन ए में आपको दिख रहा है, ये क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है। साबुन के रूप में आपका किसका यूज होता है? सी सत्रह एच पैंतीस C double O N A का यूज होता है, याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, क्वेश्चन उनसठ पूछा जा रहा है, स्मेल्टिंग जो है में जो है धातु के जो ऑक्साइड के जो है अपकरण में संयुक्त है। अब तो स्मेल्टिंग के जो धातु जो होता है इसके ऑक्साइड के अपकरण में जो है क्या संयुक्त होगा? आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया। अब इस क्वेश्चन का आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा? अब इसमें जो आपका कार्बन होता है संयुक्त, याद रखना ऑप्शन का सी बिल्कुल सही, ए होगा बिल्कुल सही उत्तर क्या होता है? कार्बन, यानी ऑप्शन नंबर उनसठ का क्या होगा? आ, हाँ ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है ना, वेरी गुड, बहुत सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन में साठ आपकी स्क्रीन पे आ चुका है प्रश्न। यहाँ पर बात हो रही है साठ नंबर प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन सा धातु जो है इसका आयन जो है प्रतिचुंबकीय है। अब देखो प्रतिचुंबकीय की बात हो रही है, किसकी बात है, यानी कौन सा धातु जो है यहाँ पर बात हो रही है इसका जो है आयन जो है प्रतिचुंबकीय। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा? देखो क्वेश्चन समझ आ रहा है, चलिए बिल्कुल सही उत्तर है। देखो धातु का आयन प्रतिचुंबकीय किसका होगा? तो धातु का आयन प्रतिचुंबकीय आपका होता है S C and plus three का जो होता है ये प्रतिचुंबकीय होता है, याद रखना ऑप्शन डी इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा एस सी प्लस थ्री, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, तो इसका आंसर क्लोरा जो है माइसिटेन जो है ना, आ, इसका बताओ इसका सही उत्तर क्या होगा? माइसिटिन जो इसका यूज जो है कौन सी बीमारी में किया जाता है, लगातार पूछे जाते हैं प्रश्न। तो इसका जो यूज होता है ना ये कोलेरा में ही याद रखना, यानी क्लोरा से याद रखना कोलेरा, ऑप्शन इसका क्या होगा, सॉरी इसका टाइफाइड ना होता है, यानी ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा राइट आंसर, टाइफाइड में यूज होता है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में कौन आपका जो अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है? अब बताओ अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ कौन है? हीरा, ग्रेफाइट, कांच या साधारण नमक? कांच, कांच चूज कर रहे हो, वेरी गुड, याद रखना कांच इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। देखो अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ जो आपका कांच ही होता है, अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ आपका हीरा, ग्रेफाइट, साधारण, ये सभी आपका क्रिस्टलीय है, लेकिन अक्रिस्टलीय जो ठोस पदार्थ होता है वो आपका कांच होता है, ठीक है ना। चलिए बहुत सही, वेरी गुड, गजब का आंसर चूज किए, बहुत बढ़िया। चलो तिरसठ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे, अब इसका आंसर दो, इसका सही उत्तर क्या होगा? बात हो रही तो सोडियम ऑक्साइड जिसे हम Na2O होता है ना, सोडियम ऑक्साइड का क्या होता है Na2O है। अब बताओ इसमें सोडियम की जो है कोऑर्डिनेशन संख्या कितनी होती है? कोऑर्डिनेशन संख्या से आपके एक मार्क्स एग्जाम में सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखना। देखो सोडियम ऑक्साइड जो है जिसे हम किससे सूचित करते हैं Na2 होता है, इसका सूत्र है। अब इसमें कोऑर्डिनेशन जो होता है इसकी संख्या कितनी होती है, तो इसकी जो संख्या की अगर हम बात की जाए आ, इसकी होती है चार होती है, कितनी होती है? चार होती है, तो यानी ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा, याद रखना। सोडियम ऑक्साइड में यानी इसमें जो कोऑर्डिनेशन संख्या जो होती है कितनी होती है, चार, सभी को याद रखना, ठीक है ना। चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, अब इसका आंसर दीजिए, इसका सही उत्तर क्या होगा? देखो किसी विलयन के जो है दो सौ एम एल में दो ग्राम NaOH घुले हैं, तो बताओ विलयन की मोलरता क्या होगी? बहुत पहले इससे पहले भी प्रश्न शायद फर्स्ट सेट में हुआ था, तो आपको क्या निकाल के बताए थे, ये 0.25 इसकी जो है मोलरता निकलेगी, ऑप्शन इसका क्या होगा, ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में पैंसठ, क्वेश्चन में पैंसठ आपकी स्क्रीन पे आ चुका प्रश्न पूछा जा रहा है निम्नलिखित में किसका हिमांक जो है अवनमन अधिकतर होगा। अब देखो अधिकतर किसका होगा, देखो निम्नलिखित में किसका हिमांक अवनमन जो होता है ना ये अधिकतर यानी ज्यादा होगा किसका, ये पूछा जा रहा है, तो अधिकतर की बात हो रही है, तो किसका होता है, तो आपका के टू एस ओ फोर का होता है, यानी potassium sulphate. K two S O four किसका सूत्र होता है, ये पोटासियम है ना, पोटासियम सल्फेट का ही होता है, सल्फेट का होता है सूत्र, यानी किसका, के टू एस ओ फोर, ठीक है। चलो गुरु जी आप देख रहे हो राइट एकदम फटाफट। अब बताओ छियासठ नंबर प्रश्न है, छियानवे पाँच सौ कुलाम जो है विद्युत जो है आपका सी यू एस ओ फोर के जो है विलयन से जो है मुक्त करता है। बताओ ये कितना तांबा ग्राम जो ये मुक्त करेगा। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, अब आंसर दो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। लगातार कंटिन्यू आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इसका सही जवाब क्या होगा। आपकी स्क्रीन पे प्रश्न आ चुका है, छियानवे पाँच सौ है, कितना है छियानवे पाँच सौ आपका क्या है कुलाम विद्युत जो है इसमें सी यू एस ओ फोर के विलयन से जो है मुक्त करता है। अब इसका आंसर दो, ये कितना ग्राम तांबा को मुक्त करता है। जवाब बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। याद रखना ये जो आपका C U S four, C U S O four के विलयन से जो मुक्त करेगा कितना ग्राम तांबा की बात हो रही है, तो ये आपका मुक्त करता है इकतीस पॉइंट सेवन सिक्स ग्राम तांबा को। कितना, thirty one point seven six gram तांबा को मुक्त करता है आपका छियानवे पाँच सौ कुलाम, याद रखना। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, द्रवित सोडियम क्लोराइड के जो है वैद्युत अपघटन से जो है कैथोड पर क्या मुक्त होता है। अब देखो द्रवित क्या है, सोडियम क्लोराइड है। अब ये आपको बताना वैद्युत अपघटन से जो है कैथोड पर क्या मुक्त होता है। और सड़सठ का ऑप्शन में इसका बी वाले छात्र बिल्कुल सही उत्तर चूज करें, इसका क्या होगा, सोडियम। देखो द्रवित सोडियम क्लोराइड है और इसको अगर वैद्युत अपघटन से कैथोड पर मुक्त होगा तो ये मुक्त होता है, तो क्या मुक्त होता है, तो सोडियम मुक्त होता है। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी होगा, बिल्कुल सही जवाब, वेरी गुड। चलो सड़सठ हो चुका है। सिक्सटी एट नंबर प्रश्न है, आ, किसी अभिक्रिया का वेग जो है नामांकित प्रकार से व्यक्त होता है। ये आपका दिया गया वेग है ना। अब बताओ इसका सही उत्तर क्या होगा। चलिए आंसर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखो जब भी वेग आपको निकालना है तो इसकी कोटि निकालोगे तो आपको सिंपली देखो क्या दिया गया, के ए पर इसका कोटि दो मिल रहा है और बी पर कितना है, बी पर कुछ नहीं, इसका मतलब एक, तो दो प्लस एक कितना होगा बताओ, दो प्लस एक इसका टू तीन। ऑप्शन इसका क्या होगा बी, यानी सिक्सटी एट का बी बिल्कुल सही उत्तर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है निम्न में कौन जो है लायोफिलिक कोलाइड है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। पूछा जा रहा है लायोफिलिक कोलाइड कौन है। अब आंसर लगाओ, का गोंद जो है ये आपको लायोफिलिक कोलाइड होगा, याद रखना। ऑप्शन इसका क्या होगा, बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। आ, गोंद क्या आपका लायोफिलिक कोलाइड है।